नमस्कार, COACH UP ACADEMY के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज मैं पढ़ाने जा रहा हूँ internal memory. Internal memory पे ऑलरेडी मैं दो वीडियो बना चुका हूँ। जो मेरी पहली वीडियो मैंने बनाई थी वो बनाई थी रैम के ऊपर, और दूसरी मैंने बनाई थी वो बनाई थी मैंने रोम के ऊपर। अब हमारे तीन टॉपिक रह रहे हैं, एक sequential access memory, cache memory and virtual memory. अब हम देखते हैं sequential access memory. Sequential access means system must search the storage device from the beginning of the memory address until it find the required piece of data. तो हमारा सीक्वेंशियल का मतलब है जो हमारा सिस्टम है, सिस्टम क्या करेगा, जब तक डेटा को सर्च करेगा कहाँ से, स्टोरेज डिवाइस से, जब तक उसको डेटा मिल नहीं जाता, पर करेगा कहाँ से, स्टार्टिंग से, फ्रॉम बिगनिंग से। ऐसा नहीं है डेटा को रैंडमली सर्च कर ले, इसको ये हमेशा बिगनिंग से शुरू करेगा डेटा को सर्च करना, और जैसे ही उसका डेटा मिल जाएगा वो वहाँ पे स्टॉप कर देगा। तो ये होती है memory device which support such access. अगर कोई मेमोरी ऐसा सपोर्ट करती है ऐसी एक्सेस को, तो उसको हम बोलते हैं sequential access memory. इस तरह के एक्सेस करने वाली मेमोरी को बोलते हैं sequential access memory और serial access memory. Magnetic tape is an example of serial access memory. Magnetic tape सबसे अच्छा एग्जांपल है हमारा किसका, सीरियल एक्सेस मेमोरी का। तो हमारी जो मैग्नेटिक टेप है किस तरह से है, ये हमारी मैग्नेटिक टेप है। अगर आप इसमें देखोगे इसमें सॉन्ग्स की रिकॉर्डिंग होती थी, इसको ऑडियो टेप भी बोलते हैं, ठीक है। इसमें जो ये लगी हुई है हमारी, जिसको रील बोलते हैं, ये मैग्नेटिक है, इसके ऊपर हमारी ये रिकॉर्डिंग हम उसको करते हैं। इसमें सीक्वेंशियल कैसे होती है, इसमें गाना एक सीक्वेंस में रिकॉर्ड होता है, पहले फर्स्ट सॉन्ग, उसके बाद सेकंड सॉन्ग, उसके बाद थर्ड सॉन्ग, ऐसे करीब पाँच छह गाने रिकॉर्ड होते हैं। अगर आपको थर्ड सॉन्ग सुनना है तो हमको स्टार्टिंग से उस कैसेट को शुरू करना पड़ेगा, चाहे हम उसको फास्ट फॉरवर्ड करें, बट हमें डेटा पहला वाला डेटा पहला सॉन्ग निकालना पड़ेगा, दूसरा सॉन्ग निकालना पड़ेगा, उसके बाद ही हम थर्ड सॉन्ग को सुन सकते हैं। तो हम इसमें क्या कर रहे हैं, सिक्वेंशियली डेटा को सर्च कर रहे हैं। तो सिक्वेंशियली करें, पहले हमने उस डेटा को सर्च किया, पहले पहले गाने में सर्च किया, फिर दूसरे में किया, फिर तीसरे में देखा कि हमारा जो रिक्वायर्ड पीस ऑफ डेटा था जहाँ जैसे ही हमें मिल गया, उसके बाद हमने डेटा को हमारा मिल जाता है। तो ये हो जाता है हमारा सिक्वेंशियली एक्सेस का। ये जैसे जैसे ये रोटेट होती जाएगी हमारी सिक्वेंशियली उसकी सर्च होती जाएगी। नेक्स्ट देखते हैं हम आगे हमारी cache memory. Cache memory is a very high speed semiconductor memory which can speed up CPU. It act as a buffer between CPU and main memory. जो हमारी cache memory है वो क्या है, बहुत ही high speed, very high speed semiconductor memory है, which can speed up the CPU, जो कि हमारे सीपीयू की स्पीड को बढ़ा देती है। It act as a buffer, ये बफर का काम करती है किस किस के बीच में, सीपीयू और मेन मेमोरी के बीच में। किस तरह से करती है ये मैं अभी बताने वाला हूँ। It is use to hold those parts of data and program which is most frequently used by the CPU. तो ये ऐसे डेटा को होल्ड रखती है, जो cache memory है ऐसे डेटा को होल्ड करती है जो डेटा और प्रोग्राम, डेटा एंड प्रोग्राम हमको मोस्ट फ्रिक्वेंटली यूज चाहिए, क्या है, जिनकी हमको सबसे ज्यादा जरूरत पड़ती है, मतलब सीपीयू को बार बार जिस डेटा की जरूरत पड़ती है ऐसे डेटा को होल्ड करते हैं हमारी cache memory. The parts of the data and program are transferred from disk to cache memory. और जो ये पार्ट्स ऑफ डेटा है या प्रोग्राम है उसको हमारी cache memory में डिस्क से कौन करता है, ऑपरेटिंग सिस्टम। ऑपरेटिंग सिस्टम के थ्रू हमारा प्रोसेसर के थ्रू हमारा क्या हो जाता है, डिस्क से हमारी cache memory के अंदर वो डेटा आ जाता है। कौन सा डेटा? जिसकी हमें बार बार जरूरत पड़ रही है, जिस डेटा की हमें बार बार जरूरत पड़ती है, ऐसे डेटा को ऑपरेटिंग सिस्टम डिस्क से cache memory में ट्रांसफर कर देता है, जिससे हमारा जो सीपीयू है अब क्या करेगा, cache memory से उनको एक्सेस कर लेगा। Cache memory lies in between CPU and main memory. तो जैसे कि मैंने बताया था ये सीपीयू और मेन मेमोरी के बीच में बफर का काम करता है। तो जो हमारी cache memory है वो लाइज करती है किस किस के बीच में, सीपीयू और मेन मेमोरी के बीच में लाई करेगी। It is also called CPU memory, इसलिए हमें इसको सीपीयू मेमोरी भी बोलते हैं। That a computer microprocessor can access more quickly than it can access regular RAM. और जो हमारा सीपीयू है, जो हमारा कंप्यूटर है, जो माइक्रो प्रोसेसर है, वो क्या करता है, मोर क्विकली मतलब बहुत जल्दी से सर्च कर लेता है और एक्सेस कर लेता है किसकी, रेगुलर रैम की बजाय। जो रेगुलर रैम में उसको टाइम लग रहा था उसकी बजाय cache memory से डेटा को सर्च करना उतना ही आसान है और फास्ट है। जैसे कि अगर मैं मेरे इस नेक्स्ट उसमें देखता हूँ स्लाइड में, यहाँ पे देखो आपको दिखाई दे रही होगी, पहला तो क्या है मेरा, सबसे पहले देख रहे हो यहाँ पे मेरी मेन मेमोरी, ये मेरा प्रोसेसर, और जो cache memory है वो बिल्कुल मेरे किसके, मेन मेमोरी और प्रोसेसर के बीच में। तो मेरी पहली बात तो ये क्लियर हो गई कि ये इन दोनों के बीच में लाई करती है। दूसरा ये एज ए बफर की तरह काम करती है, जैसे कि मैंने बताया था ये किसकी तरह काम कर रही है, बफर की तरह काम कर रही है। किस किस के बीच में, मेन मेमोरी और प्रोसेसर के बीच में। प्रोसेसर और सीपीयू एक ही बात है, जो हम प्रोसेसर लिख रखा है और वो सीपीयू, तो मेन मेमोरी और सीपीयू के बीच में cache memory हमारे एज ए बफर का काम करती है, दोनों के बीच में लाई करती है। और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज क्या है, ये ऐसे डेटा को स्टोर करती है cache memory जो हम फ्रिक्वेंटली माइक्रो प्रोसेसर को नीड पड़ती है। तो क्या होता है कि जब प्रोसेसर है वो मेन मेमोरी से डेटा को लेता रहता है, पर कुछ डेटा ऐसा होता है जिसको इसको फ्रिक्वेंटली चाहिए, ऐसे डेटा को ऑपरेटिंग सिस्टम क्या करता है, cache memory के अंदर ही ट्रांसफर कर देता है, जिससे क्या होगा कि प्रोसेसर बार बार प्रोसेसर क्या करेगा, डायरेक्ट मेन मेमोरी पर ना जाके cache memory से उस डेटा को एक्सेस कर लेगा। जैसे इसको एक्सेस कर लेगा तो मेन मेमोरी पर जाने में जो एक्सेस टाइम लग रहा था वो टाइम अब हमारा बच जाएगा, जिससे हमारा जो सीपीयू है उसकी स्पीड क्या हो जाएगी, फास्ट हो जाएगी सीपीयू की स्पीड। तो ये हमारा मेन एडवांटेज है इस cache memory का। और ये एक बिल्कुल प्रोसेसर में इसके साथ ही सीपीयू में ही लगाते हैं हम इसको, इस मेमोरी को। इस मेमोरी टिपिकली इंटीग्रेटेड, मतलब कि ये इंटीग्रेटेड रहती है directly with the CPU chip. तो ये हमारी सीपीयू चिप के साथ ही इंटीग्रेटेड होती है और placed on a separate chip that has a separate bus interconnected with CPU. तो जो हमारी जो मेमोरी है कौन सी, ये cache memory है, वैसे तो इसको हम इंटीग्रेटेड करते हैं डायरेक्टली सीपीयू चिप के साथ में, अदरवाइज या उसको प्लेस कर देते हैं एक सेपरेट चिप में। तो वो सेपरेट चिप में अगर करते हैं तो उसके लिए हम एक सेपरेट बस कनेक्ट कर देते हैं सीपीयू से, जैसे कि इस वाले उसमें देखा था, इस वाले पहले वाले उसमें देखा होगा आपने कि देखो यहाँ से ये बिल्कुल प्रोसेसर से एक सेपरेट बस हमने कनेक्ट करी हुई है। Cache memory saves time, जो हमारी cache memory है ये टाइम को सेव करती है, एंड इंक्रीजेज एफिशिएंसी, और ये एफिशिएंसी को भी इंक्रीज कर देती है, because most recently processing data is store in it which take the fetching easier. और जो मोस्ट रिसेंटली, जिसको मैं बोल रहा था मोस्ट फ्रिक्वेंटली, जो सबसे ज्यादा यूज होने वाला या जो अभी रिसेंटली यूज करा हुआ है, ऐसे प्रोसेसिंग डेटा को ये स्टोर करके रखती है, जिससे हमारा फेचिंग आसान हो जाती है। फैचिंग मतलब एक्सेसिंग आसान हो जाती है। अब देखते हैं हम functions of cache memory. The basic purpose of cache memory is to store program instruction that are frequently referenced by the software during operation. तो हमारा जो पहला इसका फंक्शन क्या है कि ये ऐसे डेटा को होल्ड करती है या ऐसे प्रोग्राम और इंस्ट्रक्शंस को होल्ड करती है जो हमारे फ्रिक्वेंटली यूज हो रहे हों, फ्रिक्वेंटली यूज हो रहे हों। Fast access to these instruction increases the overall speed of software program. और जो ये फास्ट एक्सेस कर रही है इससे क्या है कि हमारी जो ओवरऑल स्पीड है किसकी, सॉफ्टवेयर प्रोग्राम की, वो बढ़ जाती है। The main function of cache memory is to speed up the working mechanism. और जो मेन फंक्शन cache memory का है वो हमारा स्पीड अप करता है किसको, वर्किंग मैकेनिज्म ऑफ कंप्यूटर को। अब देखते हैं हम advantage of cache memory. Basically जो फंक्शंस हैं, एडवांटेज हैं, वो नियरली एक जैसे हैं। जैसे cache memory faster than main memory. अब देखो मेन मेमोरी के बजाय ये फास्ट होगी, क्यों? क्योंकि इसमें जो टाइम लगता है एक्सेस करने में जो टाइम लगता है वो cache memory में बहुत कम लगता है। और ये ऐसे डेटा को यूज कर रही है जो कोई frequently, it consume less access time as compare to the main memory. और ये जो टाइम को कंज्यूम कर रही है वो काफी लेस करती है एक्सेस करने के लिए। इस store the program that can be executed within short period of time. और ये ऐसे प्रोग्राम को ही होल्ड करती है जिसको एग्जीक्यूट करना शॉर्ट पीरियड में बहुत आसान हो। It store the program that can be executed within a short period of time. Is store data for temporary use. और ये जो डेटा को रखती है, स्टोर करती है, वो टेम्पररी यूज के लिए करती है, इसमें परमानेंट स्टोरेज नहीं होती। Disadvantage of cache memory. Cache memory has limited capacity. तो cache memory की क्या है, एक तो हमारे पास लिमिटेड कैपेसिटी है। Cache memory is very expensive और इसकी जो कॉस्ट है हमारे को cache memory की वो काफी ज्यादा होती है। अब देखते हैं हम virtual memory. It is a technique that allow the execution process which are not completely available in the memory. Virtual memory एक ऐसी टेक्निक है जो हमें अलाउ करती है, that allows the execution, ऐसे को अलाउ, ऐसे एग्जीक्यूशन को अलाउ करती है of process which are not completely available, जो कि कंप्लीटली अवेलेबल ना हो किसके अंदर, मेमोरी में। The main visible advantage of this scheme is that program can be larger than physical memory. और जो मेन विजिबल एडवांटेज है इसका, किसका, virtual memory का, वो क्या है, ऐसे प्रोग्राम को ये अलाउ कर देती है जो कि लार्जर देन फिजिकल मेमोरी है, जो फिजिकल मेमोरी से भी बड़ा है। Virtual memory is a separation of user logical memory and physical memory. तो ये virtual memory एक सेपरेशन है किसका, यूजर लॉजिकल मेमोरी का और फिजिकल मेमोरी का। जैसे कि अगर हम इसमें देखते हैं, अब इसको एग्जाम्पल से समझते हैं। virtual memory है क्या चीज, टू काइंड्स ऑफ एड्रेस, इसमें दो काइंड्स ऑफ एड्रेस होते हैं। एक सीपीयू तो यूज करता है हमारा वर्चुअल एड्रेस, जबकि मेन मेमोरी हमारी यूज करती है physical address. Hardware translate virtual address to physical address via operating system, manage table and page map. तो यहाँ से हम देखते हैं ये हमारा सीपीयू है, ये हमारी मेन मेमोरी है, ठीक है, और ये हमारा पेज मैप है। कभी-कभी ऐसा हो जाता है कि जो प्रोग्राम हमारा इतना बड़ा हो जो मेन मेमोरी के अंदर ही नहीं आ पा रहा हो। कभी-कभी ऐसा भी हो जाता है कि जो प्रोग्राम हमारा ज़्यादा बड़ा हो, इंस्ट्रक्शंस ज़्यादा बड़े हों और जो मेन मेमोरी से साइज से बड़े हों, तो ऐसे प्रोग्राम को भी हम virtual memory के थ्रू रन करा सकते हैं। वो किस तरह से कराएँगे कि हम जो प्रोग्राम है उसको पेज मैप में डिवाइड कर देंगे। ऐसे डिफरेंट डिफरेंट पेजेस में हम उसको मैप कर देंगे। और जो पेजेस में से ज़रूरी डेटा है, उस डेटा को हम मेन मेमोरी में ट्रांसफ़र कर देते हैं स्वैप इन और स्वैप आउट से, जिससे क्या होगा कि जैसे जैसे हमको सीपीयू को नीड पड़ेगी, वो डेटा को मेन मेमोरी से लेता रहेगा। और हमें जो जो ज़रूरत पड़ेगी, उसके स्वैप इन और स्वैप आउट से हम क्या है, पेज मैप से उस डेटा को ट्रांसफ़र करते रहते हैं। पूरे डेटा को एक साथ ट्रांसफ़र करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। कुछ डेटा पेज वन से, कुछ डेटा पेज टू से, कुछ डेटा पेज थ्री से वहाँ पर ट्रांसफ़र कर देते हैं, जिससे हमारा ओवरऑल जो बहुत बड़ा इंस्ट्रक्शन, बहुत बड़ा प्रोग्राम होता है, वो भी हमारी अगर मेमोरी की साइज़ कम है, उससे हम उसको रन करा सकते हैं। और इसमें बस virtual memory में एक डिसएडवांटेज क्या हो जाता है कि समटाइम सीपीयू को ज़रूरत पड़ती है डेटा की, और वो डेटा अगर इसमें अवेलेबल नहीं होता है किसके अंदर, मेन मेमोरी के अंदर और डिस्क के अंदर, तो उससे हमारा पेज फॉल्ट हो जाता है। और पेज फॉल्ट के बाद हम फिर देखते हैं कि पेज फॉल्ट से क्या क्या होता है, पेज फॉल्ट को हम किस तरह से रिमूव करते हैं, और पेज फॉल्ट को रिमूव करके वापस से हम डेटा को मेन मेमोरी में ले आते हैं और वहाँ से हमारा दोबारा सीपीयू उसको एक्सेस कर लेता है। इस तरह हम virtual memory की हेल्प से जिस प्रोग्राम की बड़ी साइज़ होती है उसको भी हम यूज़ कर सकते हैं अगर हमारी साइज़, मेमोरी की साइज़ कम हो।